Good morning student, we will start the center idea poem है हमारी the eco green. Now we start. This poem is a little idle of village green on a warm afternoon in the spring. इस कविता में बसंत ऋतु की दोपहर पर एक छोटे से गांव के हरे भरे मैदान का वर्णन किया गया है। और मतलब गांव के हरे भरे मैदान का जिक्र किया गया है। किस ऋतु में किया गया है? जो बसंत ऋतु है उसकी दोपहर का वर्णन है। Young boy and girl are gather have gather for fun and frolic through their play. जो जवान लड़के और लड़कियां हैं वह इकट्ठे हुए हैं फन और उछल कूद के लिए, उछल कूद करके वो खेल रहे हैं। Some man some old man like John are sitting under the oak tree. कुछ आदमी जैसे कि बूढ़े आदमी है, जैसे जॉन भी बूढ़ा है तो उस जैसे बहुत से कुछ आदमी बैठे हुए हैं ओक के ट्री पर, जिसको बलूत का ट्री भी बोलते हैं हिंदी में या पंजाबी में। ठीक है बेटा। Mothers of children mothers of children also watch their young ones at play. जो माताएं हैं वो अपने बच्चों को खेलते हुए देख रही हैं। The poem the open green space of playground come alive alive with the cheerful sound और shout of children and the song of birds. जो जो ग्रीन प्लेस है, जो प्ले ग्राउंड है, उसमें जो बच्चों के शोर मतलब बच्चों की आवाज़ें चह आ रही है और पंछियों के चहचहाने का गीत भी गुनगुना रहे हैं पंछी, और सारा ग्राउंड जो है इस वातावरण से भरपूर है, भरा हुआ है। As the children play the old people watch them. जो बच्चे खेल रहे हैं उनको जो ओल्ड पीपल है, बुजुर्ग बंदे हैं, वो देख रहे हैं। They are remember of their own childhood, मतलब वो अपने बचपन को याद कर रहे हैं, उनको खेलते हुए देखकर वो अपने बचपन को याद कर रहे हैं। Old people forget the problems of their life for the time being. जो बुजुर्ग आदमी है, बुजुर्ग इंसान है, चाहे वो मर्द है या औरतें हैं, महिलाएं हैं, पुरुष हैं, वो बच्चों को खेलते हुए अपने दैनिक जीवन में, डेली जीवन में आने वाली प्रॉब्लम्स को भूल गए हैं। The children go back home at sunset. अब क्या है कि जब सूरज छिपने लगता है तो चिल्ड्रन जो है घर चले जाते हैं, बच्चे घर चले जाते हैं। Bird go to their nest to sleep for the night. और जो बर्ड्स हैं वो भी अपने आलने में जो घोंसला बनाया हुआ है उसमें सोने के लिए चले जाते हैं रात को। The presence of children, birds, man and women are ground show in harmony between man and nature. जो जो मौजूदगी है किन की, चिल्ड्रंस की, बर्ड्स की, महिलाओं की, पुरुष की, जो गैदर हुए हैं ग्राउंड में, जो ये चीज़ दर्शाती है, दर्शाते हैं कि इंसान और नेचर में कोई तालमेल है। मतलब हमारा जो तालमेल है कुदरत के साथ, उस चीज़ को वो शो करते हैं, उस चीज़ का वो आपस में जो तालमेल है उसका वर्णन करते हैं कि कुछ तो है नेचर और मनुष्य में, कोई रिश्ता है नेचर और मनुष्य में। तो स्टूडेंट्स, ये हमारा जो कविता है इसका सेंटर आइडिया आपने इतना ही लिखना है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो अगली नेक्स्ट कविता है उसका सेंटर आइडिया करेंगे। तब तक आप इसको लर्न करो। Take care.